हेलो एवरीवन, नमस्कार, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम, राधे राधे, जय श्री कृष्णा, हर हर महादेव। स्वागत है आप सभी का आपके अपने उत्कर्ष परिवार पे। सभी लोगों को सुबह का नमस्कार, good morning, good morning to all of you. आज के इस सेशन में जहां हम लोग कर रहे हैं रोज डेली सुबह नौ बजे रीजनिंग में डबल डोज, हर रोज सुबह नौ बजे। वहां पर आज इस डबल डोज में हम लोग देखेंगे फिगर काउंटिंग के टाइप वन और टाइप टू, क्योंकि बड़ा टॉपिक हो जाता है तो इसके टाइप वन और टाइप टू दोनों पहले आज देखेंगे और टाइप वन टाइप टू डायरेक्ट नहीं देखेंगे, डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं लगाएंगे, पहले इसके कुछ कॉन्सेप्ट जानेंगे। क्यों? क्योंकि हमने आप सभी में ये चीज़ जानी कि जब आप लोगों को कोई टॉपिक करा रहे हैं तो उस टॉपिक में अभी आपको कॉन्सेप्ट ही क्लियर नहीं है। ऐसे बहुत से स्टूडेंट्स हैं जिनको क्लियर हो चुका है, लेकिन जो अब जुड़ते जा रहे हैं उनको कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है। तो हम यहाँ पर कॉन्सेप्ट क्लियर कराएंगे और उसके बाद आपको क्वेश्चंस कराएंगे। तो कॉन्सेप्ट क्लियर कराने के लिए हमको क्वेश्चंस हम आपको देंगे और आपको देखना होगा और अपने नोट्स तैयार रखो, पेन पेपर लेकर के बैठो, आप अपने नोट्स बनाते चलना। तो जितने लोग जुड़ चुके हैं नमस्कार, good morning, good morning. Share कर देना वीडियो को, बिल्कुल भी मत भूलिएगा क्लास को शेयर करना और लाइक भी कर लो, अगर भूल गए हो तो लाइक कर लो और सब्सक्राइब भी कर लो। ओके, चलिए, तो काउंटिंग फिलहाल अगर फिगर काउंटिंग पर हम लोग आए तो होता क्या है बेटा, फिगर काउंटिंग पे अगर हम लोग आ रहे हैं तो कैसे करते हैं, हाँ कितने टाइप्स होते हैं हम लोगों को ये सीखना है बेसिकली। देखो फिगर काउंटिंग में एक टाइप आपका बनता है बच्चा स्क्वायर, जिसको कि वर्ग बोलते हैं, और दूसरा टाइप बनता है आपका रेक्टेंगल, जिसको कि आयत बोलते हैं। और इन दोनों को मिला करके प्रश्न बनता है और बेहतरीन प्रश्न बनता है जो छोड़ना पड़ जाता है एग्जाम में या गलत कर देते हैं, तो वो सीखेंगे। फिर तीसरा टाइप जो होता है जो आज नहीं सीखेंगे, that is figure counting, oh sorry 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 triangle. और जो फोर्थ टाइप होता है इसी का, वो आपका कहलाता है लाइन, रेखा से संबंधित। सबसे टफेस्ट होता है ट्राइंगल, है ना, मैक्सिमम क्वेश्चन भी बनता है ट्राइंगल से, लेकिन बाकी सबसे आसान। तो ट्राइंगल को कहते हैं त्रिभुज, जो कि हम आज नहीं सीखेंगे, और लाइन को कहते हैं रेखा, ये आसान होता है जो कि आज नहीं सीखेंगे। इसके बाद एक आपका और बचता है, कौन सा है, क्यूब एंड क्यूबॉइड, सर्कल यानी कि वृत्त, जो आज नहीं सीखेंगे। और छठा आपका है क्यूब एंड क्यूबॉइड, ये भी आज नहीं सीखेंगे। तो आज केवल ये दो टाइप के कॉन्सेप्ट्स लगाने जा रहे हैं, छोटे छोटे से कॉन्सेप्ट्स है, फटाफट से नोट कर लीजिएगा। फिर इसके क्वेश्चंस भी, हालांकि क्वेश्चंस यहाँ लगाएंगे, जो क्वेश्चंस यहाँ लगाएंगे इसी से एग्जाम में बनेगा। जितना भी कॉन्सेप्ट पढ़ोगे इसी कॉन्सेप्ट पे, कॉन्सेप्ट भी पढ़ोगे, ट्रिक्स भी पढ़ोगे, इसी कॉन्सेप्ट और ट्रिक पे आपका क्वेश्चंस क्रिएट होगा इसी से। ऐसा नहीं है कि अलग से कोई क्वेश्चन आएगा फिर आप ये रूल अप्लाई करोगे ना। तो जितना कुछ सीख रहे हैं एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है घुमा घुमा के, घुमा घुमा के। तो एक बार फिर से good morning, good morning, good morning, ठीक है, नमस्कार। जितने लोग जुड़ चुके हैं सभी को दिल से नमस्कार। आइए जानते हैं इन दोनों टॉपिक्स में हमें क्या करना होगा। देखो, जब भी आपसे वर्ग की बात करेगा, वर्ग में ही आयत पूछेगा, आयत दे के वर्ग पूछेगा, ये खेल बहुत होता है। त्रिभुज दे के वर्ग पूछेगा, त्रिभुज दे के आयत पूछेगा, तो इसको हल्के में मत लो। ये मत सोचो कि अरे ये तो आसान है, हमने तो सीख रखा है, हमें तो आता है ना। आते हुए भी गलती करते हो। जब आयत देता है वर्ग पूछता है तो गलत करते हो, वर्ग दे के आयत पूछता है तो गलत करते हो, आ, वर्ग दे करके आपसे आयत और वर्ग दोनों पूछ लेता है तो गलत करते हो, और अगर त्रिभुज दे दे और फिर आपसे वर्ग या आयत पूछ ले तो पूरा ही गलत कर देते हो। तो इसलिए हल्के में मत लीजिए। देखो, तो पहला हम जो स्क्वायर से ही शुरू कर रहे हैं, ये आसान है, इसके लिए परेशान नहीं होना। जैसे इसमें सबको पता है कि एक वर्ग होता है, यहाँ पर हम रुकेंगे नहीं, आपकी बात भी नहीं सुनेंगे यहाँ पर, क्योंकि ये आसान होता है। जहाँ पर हम रुकेंगे वो जब मॉडरेट लेवल आएगा, जब मुझे लगेगा कि बच्चों को ये नहीं पता है, इसको डिटेल में बताना चाहिए। फिलहाल ये सबको पता है, है ना, तो ये आसान है, ये एक वर्ग है। दूसरा, अगर इसी में हम इस तरीके से कुछ लाइन खींच दें तो ये चार वर्ग हो जाएंगे, है ना, एक दो तीन चार। लेकिन चार के साथ बेटा ये भी तो एक बड़ा वाला वर्ग ही है, ये क्या हो जाएगा बेटा पांच, एक दो तीन चार, और ये एक कितना हो जाएगा मिला करके पांच, ठीक। तो यानी कि पांच वर्ग है। अब इसी को ये क्या कर देगा, तीसरे में इसी में कुछ और लाइंस खींच दिया जाएगा, है ना। जब किसी इसी में कुछ और लाइंस खींच दिया जाएगा तो ये वर्ग और बढ़ जाएंगे, ठीक। अब इन वर्गों को काउंट करने में अब हम लोगों को काउंट कर लेंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं आएगी। और अभी भी हम वापस से वही बात कह रहे हैं कि हम यहाँ पर उस पे नहीं आ रहे हैं बेटा जी, किस पे हम लोग उस पर नहीं आ रहे हैं कि आ, का, ये तरीका क्योंकि हम सब लोगों को पता है तो इसको वो बहुत ज्यादा हम लोग नहीं आ रहे हैं, ठीक है। एक मिनट, हम्म, तो इसको देखते हैं। ओ ओ सॉरी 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 सॉरी, ये है, ये एक पूरा वर्ग है और इस वर्ग में हमको, ठीक, ये और फिर सेम उस चीज को हम लोग यहाँ पर बना रहे हैं ये, ठीक। और इसी को जब इस, अब ये वर्ग बन गया, वहां पे छोटा सा बना था, यहाँ पे अच्छा खासा बना है। अब लोग यहाँ पे सीखते हैं क्या करना है, ठीक। तो यहाँ पर हम लोग पेयरिंग सीखते हैं ना, वन टू थ्री कितने हैं, ये जो खड़े पिलर अवस्था में है, पिलर वाले फॉर्म में खड़ी अवस्था में, ये आपके पिलर है और ये आपके क्या है, ये कॉलम्स हैं, ये रो है, सॉरी ये रो है, ये पंक्तियां कहलाती हैं, ये कॉलम्स कहलाते हैं, ये रो कहलाती है पंक्तियां, ठीक। अब देखना इनमें हम लोग फिलहाल इसका पेयर बनाते थे, अब ये काम नहीं करना है, क्यों? क्योंकि ये स्क्वायर है और स्क्वायर है तो पेयर बनाएंगे तो सेम संख्या का सेम संख्या से गुणा होगा, इसलिए जो हमने वन टू थ्री लिखा है केवल एक बार ये लिख करके इनका स्क्वायर लिख करके जोड़ देना है। वन का स्क्वायर टू का स्क्वायर इंटू थ्री का स्क्वायर कितना हो जाएगा, ये नौ चार तेरह और एक कितना हो जाएगा चौदह, यानी कि यहाँ पर चौदह वर्ग है। अगर गिनने बैठते तो नौ तो सामने है, नौ के बाद पूरा एक बड़ा वाला बता देते दस है ना, नौ तो सामने, नौ के बाद दस, ग्यारह, दस के बाद बोलते ये ग्यारह, ये बारह, ये तेरह, ये चौदह, ऐसे काउंट करते, तो ये चीज़ हमने हटा दिया, ठीक। अब इसमें स्पीड में इसलिए चल रहे हैं क्योंकि ये हम पहले भी बता चुके हैं। अब ये तो हो गया वर्ग की बात, जहां पर इसको नोट कर लेना, जहां पर रो और कॉलम बराबर हो गए वो तो हो गई वर्ग की बात, लेकिन जब रो और कॉलम बराबर नहीं होता है तब वर्ग कैसे देता है। स्पीड में अगर सोचोगे कि मैम क्यों चल रही हैं, तो बच्चा स्पीड में जाने का मात्र इतना सा मतलब है कि ये हम पहले भी करा चुके हैं और इसलिए हम स्पीड में चल रहे हैं, यहाँ पे स्लो मोशन में चलने का, क्योंकि जो मेन आपको बताना है उसकी तरफ बढ़ना है। तो हमारे पुराने बच्चों के साथ साथ नए बच्चे भी जुड़ते चले, इसलिए वो भी समा बांध सके कि हाँ भाई यहाँ पे क्या पूछा जा रहा है, ठीक। हम्म, अब बोलोगे मैम ये परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, बेटा मान लो मानने में क्या जाता है, मान लिया कि परफेक्ट स्क्वायर नहीं है तो मान लो मानने में क्या जाता है, ठीक। अब यहाँ पे देखना, यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच, याद रखना कुछ सिखाने जा रहे हैं, ठीक। आपको लगेगा अरे यार ये तो सीखा हुआ है, ये तो आता है, नहीं आता है, आपको लग रहा है ना, अभी देख तो लो, शुरुआत तो पुराने से ही करेंगे पर देखो तो सही। एक दो तीन चार पाँच है, यहाँ पे देखो एक दो तीन चार, रो और कॉलम में क्या कम है, कॉलम्स कम, रो कम है, रो यानी कि पंक्तियां, ये जो हॉरिजेंटल होती हैं लेटी अवस्था में, बेड़ी अवस्था में, क्षैतिज नहीं ऊर्ध्वाधर अवस्था, क्षैतिज अवस्था में, ठीक। तो ये आपकी क्या है, पंक्तियां हैं, ये ऐसे ऐसे पंक्तियां हैं। ये खड़ी अवस्था में जो है ये कॉलम्स हैं, स्तंभ जिसको बोलते हैं। तो रो और कॉलम में कम क्या है, रो कम है, रो कम है तो उसको उल्टा लिख लो। बोलोगे मैम ये तो आता है, अरे ठहरो जरा, रुको, पता है आता है, जो नहीं आता उस पर भी आ रहे हैं, रुक जाओ, ठीक। अब इसको देखो, ठीक, इसको भी उल्टा लिख लो, चार तीन दो एक पाँच लिख लिया, चार तीन दो एक। अब यहाँ पे चार के सामने लिखा पाँच, पाँच तीन दो, ओ सॉरी सॉरी सॉरी, पाँच से एक कम, चार से एक कम, तीन से एक कम, दो, बस यहीं पे रुक गए। और क्यों रुक गए ये भी आपको पता है, इसका गुणा किया, ये हो गया ट्वेंटी, तीन चौक बारह, दो तिहाई छः, दो एक कम दो, और छः दो आठ, दो दस का जीरो, दो एक तीन और एक चार, बोलोगे चालीस। यहाँ पे मैम चालीस है, है ना। अभी भी कुछ नया नहीं सीखा, अरे तो हम कहाँ मना कर रहे हैं, हम कह रहे हैं ना अभी हम बताऊंगा, रुको। तो जब रो और कॉलम बराबर होता है तो सेम सेम करते हैं, ओ सॉरी, सबसे कम संख्या जो सबसे कम हो, चाहे कॉलम्स चाहे रो, दोनों में से जो कम हो पहले उसको उल्टा लिखो, उसके बाद बची हुई संख्या को उल्टा लिखो, और एक कम एक कम एक कम, जैसे चार से एक कम, तीन से एक कम, दो, और इसको भी अभी आसान करा रहे हैं, रुक जाओ। अब यहाँ पे देखना, यहाँ पे अगर ये काम करते है ना कि पहले लिखते तीन दो एक, फिर लिखते तीन दो एक और इनका गुणा करते तो आता तो घूम के स्क्वायर ही, आता तो स्क्वायर ही। और इसीलिए ये जो काम यहाँ पर किया गया वो काम अगर रो और कॉलम बराबर है तो नहीं किया गया, क्योंकि पता चला कि जब रो और कॉलम बराबर नहीं है तब तो वो आ, ऐसे मल्टीप्लाई करना ही पड़ेगा, लेकिन जब रो और कॉलम बराबर हैं और इस तरह से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो वो स्क्वायर का फॉर्म दे रहा है। तो समझ में आया कि आपको अब कुछ नहीं करना है, केवल इनका स्क्वायर करके जोड़ देना है और आपका आंसर कितना आ जाएगा, नौ चार तेरह एक चौदह, ठीक। तो इसलिए यहाँ पर डायरेक्ट स्क्वायर कर देते हैं जब रो और कॉलम बराबर होता है, और जब रो और कॉलम बराबर नहीं होता है तो क्योंकि स्क्वायर निकल के नहीं आएगा तो इसलिए ऐसे मल्टीप्लाई करते हैं। फिलहाल एक रीज़न तो आप जान गए कि ऐसा क्यों करते हैं, क्यों वहाँ पे स्क्वायर करते हैं जब रो और कॉलम बराबर हो, और क्यों यहाँ स्क्वायर नहीं करते जब रो और कॉलम बराबर नहीं होता। लेकिन इसमें हर बार तो ऐसा होगा नहीं, तो और क्या क्या चीज़ें होंगी आइए वो जान लेते हैं। और क्या क्या चीज़ें होंगी बच्चा इसमें आपको, उरी बाबा समझना, आ, इधर नहीं बनाते हैं, इधर बनाते हैं। हाँ, अब यहाँ से कुछ नहीं, बहुत कुछ समझोगे। और सीधी लाइंस लेते हैं, है ना, सीधी लाइंस ही स्टेट करते हैं।
हम्म और क्या कर सकते हैं? अब यहाँ पर है एक दो तीन चार पाँच छः, यहाँ एक दो तीन चार, जो सिखाने जा रहे हैं वो अब सिखाने जा रहे हैं। हम लोगों ने क्या सीखा था, रो और कॉलम में जो कम हो, तो इस बार भी पंक्तियां कम हैं, इस बार भी रो कम है, उसको उल्टा लिख लो। चार से एक कम, तीन से एक कम, एक से एक कम, दो से एक कम, एक, है ना। और यहाँ पे देख रहे हो एक दो तीन चार पाँच छः, तो इनको भी उल्टा बड़ी संख्या से छः पाँच चार, ठीक है, और इनका गुणा कर दो तो छः चौक चौबीस, पाँच तिहाई पंद्रह, दो चक्को आठ, तीन एक कम तीन, इन सबको जोड़ दो। हम आगे क्यों नहीं गए, तीन से आगे जाते दो, यहाँ एक से आगे जाते जीरो, इनका मल्टीप्लाई करते आ, आंसर में हमें जीरो ही मिलता, इसलिए आगे नहीं जाने की जरूरत थी। ठीक, तो कितना हो गया, आठ चार बारह, पाँच सत्रह, बारह पाँच सत्रह, सत्रह तीन बीस का जीरो कैरी दो, दो चार एक पाँच। एक बार कैलकुलेशन चेक कर ले तो पाँच चार नौ आठ नौ आठ सत्रह तीन बीस करेक्ट है, का जीरो कैरी दो, दो चार एक पाँच, पचास वर्ग हैं। वर्ग की बात कर रहे हैं अभी, सिर्फ स्क्वायर की, अभी आयत पर नहीं आए, इसी में आयत सीखेंगे, ठीक है। अभी केवल वर्ग देखते चलो। आ, पेज में ऐसे बनाना, ऐसे पेज लेना, एक तरफ आप लाइन ऐसे ब्रेक कर लेना, एक तरफ वर्ग बनाते चलना, फिर इसी में यहाँ पर लिख लेना आयत और फिर आयत देखते चलना, बार बार डायग्राम नहीं बनाना पड़ेगा, ठीक है। तो अब देखो, जब इस तरह का प्रश्न आता है, जब रो और कॉलम बराबर नहीं होती है, तो हम लोग अक्सर ये काम करते हैं। क्या ज़रूरी है ये काम करना? हम लोग इसको ऐसे भी कर सकते हैं, जैसे जो कम है, क्या कम है, रो कम है, कितना है चार, और जो ज़्यादा है क्या, कॉलम कितना छः, तो चार से कितना ज़्यादा है, दो ज़्यादा है, चार कॉलम चार है, उप्स माफ़ कीजिएगा, रो चार है, कॉलम्स छः है, तो कॉलम्स रो से दो कॉलम्स ज़्यादा हैं, क्योंकि रो तो हमारे पास चार है, कॉलम हमारे पास छः है, तो रो से दो ज़्यादा है कॉलम्स, तो इसलिए जो कम है उनकी बात कर रहे हैं, जो कम होगा उनको अपने से दो ज़्यादा से गुणा कर दो, क्योंकि दो ज़्यादा आ रहे हैं कॉलम, तो चार छंग चौबीस, तीन से दो ज़्यादा होगा पाँच, पाँच तिहाई पंद्रह, है ना, और दो से दो ज़्यादा होगा चार, तो दो दूनी चार, और एक से दो ज़्यादा होगा तो तीन, और तीन एक कम तीन, एक से दो ज़्यादा होगा तो तीन ही तो होगा ना, एक से दो ज़्यादा दो थोड़ी कर दोगे तो वो तो एक दूनी दो गुणा कर रहा हो, चार से दो ज़्यादा यानी चार दो छः, तीन से दो ज़्यादा यानी तीन दो पाँच, दो से दो ज़्यादा यानी दो दो चार, एक से दो ज़्यादा यानी एक और दो मिला के तीन, ठीक। और देखो चौबीस पंद्रह चार है, सॉरी दो से दो ज़्यादा चार, चार दूनी आठ, चार से दो ज़्यादा छः, छः चौक चौबीस, तीन से दो ज़्यादा पाँच से तीन का गुणा किया पंद्रह, दो से दो ज़्यादा चार का दो से गुणा किया आठ, है ना, और एक से दो ज़्यादा तीन और एक कितना हो गया तीन दूनी तो तीन एक कम तीन। देखो वही लिखा हुआ है, है ना। यहाँ पर आ जाओ, ये काम कब आएगा, अब आपको ये भी समझा देंगे कि ये काम कब आएगा। इसको अभी लिख लो, अभी लग रहा होगा कि अरे यार बड़ा मुश्किल है, अभी लग रहा है ना, जब आपको एक क्वेश्चंस कराना है, ये क्वेश्चंस यहीं से बनेंगे, है ना, लेकिन अभी ये कॉन्सेप्ट बेस करा रहे हैं तो अभी उस तरह से क्वेश्चन दिया नहीं है, तो जब क्वेश्चन आपके सामने रखेंगे तो इसको अप्लाई कैसे करेंगे ये सिखाएंगे। अभी तो अप्लाई करना नहीं आया, अभी तो आपने केवल सीख लिया कि हमको ये काम करना है, अप्लाई करना सिखाएंगे, ठीक है। तो अभी इसको लिख लो, फिर सिखाएंगे अप्लाई करना, ठीक है बच्चा। तो आपके कमेंट्स वगैरह आप लोग कर रहे हो, हम बिल्कुल आपके कमेंट्स पर नज़र रख रहे हैं, लेकिन क्योंकि कॉन्सेप्ट वाली चीज़ें हैं इसलिए हम रुक नहीं रहे हैं। क्वेश्चन होता हम रुकते, हम पोल देते, है ना। आपको बता दें कि आज लास्ट है, 21 अगस्त लास्ट है आज, तो आप सबका ये ऑफ़र आज लास्ट डेट है। अगर ये ऑफ़र चला गया तो इतना बड़ा डिस्काउंट तो दोबारा नहीं मिलेगा, है ना। तो आप अभी, क्योंकि पढ़ाई अभी करनी है तो आप ऑफ़र अभी है, अभी लोगे, पता चला आप इंतज़ार कर रहे हो अगले ऑफ़र का, पता चला तब तक आप अपना समय बर्बाद कर रहे हो, तो उससे बढ़िया आज लास्ट डेट है, अभी भी आपके पास मौका है। आप या आपके मित्रगण कोई भी बैच परचेज करने की सोच रहा हो, लेना चाह रहा हो, तो सीधा 78% का डिस्काउंट मिलेगा और उस पर आप कोड लगा देना एन जी तेरह, इसके लिए कोड नहीं लगाना है, ये आपको सीधा फ्लैट मिल जाएगा 78%। लेकिन जब आप एन जी तेरह कोड लगाओगे तो EXTRA 13% का डिस्काउंट मिलेगा और जब बैच आप ले लोगे तो उसके बाद जितने का भी पेमेंट किया होगा उसमें आपको Up to 100% का Reward Points मिल जाएगा, जिसको आप इन फ्यूचर रिडीम करा सकते हो और रिडीम करा करके दूसरा अनदर बैच आप ले सकते हो। तो हम लोग यहाँ पर थे, है ना। अब इसमें यहाँ पर ध्यान दो, इसमें भी हम लोग क्या कर सकते थे, चार से कितना ज़्यादा है कॉलम एक, कॉलम एक ही ज़्यादा है, तो चार को उसकी अगली, चार से एक ज़्यादा पाँच, यानी अगली संख्या से गुणा करना है, तो चार पंजे बीस, तीन आ, तीन चौक कितना होता है, चार तिहाई बारह, दो तिहाई छः और एक दूनी दो। देखो बीस बारह छः दो, बीस बारह छः दो, यानी हम इस स्टेप से बच गए। क्या ये बात समझ में आई? आपने देखा हमने फटाक से बीस बारह छः दो लिख दिया। अभी नहीं समझ में आई होगी, अभी लग रहा होगा यार हार्ड है, कोई दिक्कत नहीं, एक एग्जाम्पल और करा रहे हैं, अप्लाई करना हम सिखाएंगे, परेशान नहीं हो, ठीक है। तो एक क्वेश्चन और करा रहे हैं, लाइक एक क्वेश्चन में कौन सा बेटा, ठीक, इसको आपको कंप्लीट वर्ग ही मानना है, ठीक है। जब रो और कॉलम्स बराबर होंगे तो वो कंप्लीट वर्ग नहीं होगा, ओ सॉरी, रो और कॉलम्स बराबर होंगे तभी कंप्लीट वर्ग होगा, लेकिन रो और कॉलम्स अलग अलग होते तो वो एक रेक्टेंगल होता है, देन उसके अंदर स्क्वायर बनता है, इसका ध्यान रखना, ठीक। अब देखो, अब सोचो कि मैम ये वर्ग तो है नहीं, तो बेटा मान लो, हम बोल रहे हैं तो मान लो, मानने में क्या जाता है, ऐसा तो है नहीं कि अकाउंट से पैसा कट जाएगा। वर्ग नहीं भी लग रहे मान लो, क्योंकि हमारी ड्राइंग इतनी ही अच्छी है, इससे ज़्यादा अच्छी करने के लिए हमें प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, है ना। एक काम करते हैं, इसमें से कुछ गायब होगा क्या? कुछ गायब नहीं होगा, होगा, गायब भी होगा क्या? ये हम हटाना चाह रहे हैं तो हटा देते हैं, ठीक। और ये हो गया। चलो अब देखना, एक दो तीन चार पाँच छः सात, रो कितनी है? सात, कॉलम्स दो तीन चार, कॉलम्स चार ही हैं। कम और ज़्यादा क्या है? मैं कम ढूंढना, ज़्यादा नहीं। कम है हमारे पास कॉलम्स जिनकी संख्या कितनी है? चार तीन दो एक, तो यहीं से शुरू करेंगे, जो कम होगा वहां से, ठीक है। रो कि, आ, रो कितनी है? सात, यानी रो हो कॉलम से कितनी ज़्यादा है? तीन ज़्यादा है, है ना। तो चार को तीन ज़्यादा, चार तीन सात से गुणा करेंगे, सात चौक अट्ठाईस, तीन को तीन तीन छः तीन छः त्रिक अट्ठारह, तीन दो पाँच, पाँच दूनी दस, यानी कि सीधा तीन जोड़ना ही तो है। चार में तीन जोड़ा सात, सात चौक अट्ठाईस, तीन में तीन जोड़ा छः, छः त्रिक अट्ठारह, दो में भैया देखो यही कर रहा हूँ, हमने लिखा चार तीन दो एक, है ना। फिर वहां लिखोगे सात, सात से एक कम, छः से एक कम, पाँच से एक कम, चार, इनका गुणा करोगे, तब सात चौक अट्ठाईस, तीन छंग अट्ठारह, तब ये प्रोसेस करोगे, दो पंजे दस, चार एक कम चार, तब ये प्रोसेस करोगे, है ना। ये प्रोसेस हम डायरेक्ट बता रहे हैं, ये करने की जरूरत ही नहीं है, बस एक बार अप्लाई करना हम सिखा देंगे। अभी पहले इसको सीख लो कि ये है क्या, फिर अप्लाई करना, ठीक। तो देखो चार से तीन ज़्यादा है ना, चार तीन सात का गुणा चार से किया, तीन से तीन ज़्यादा छः का गुणा तीन से किया, तीन दो से तीन ज़्यादा पाँच, तीन दो पाँच, पाँच दूनी दस, तो चार तीन सात चौक अट्ठाईस, तीन तीन छः त्रिक अट्ठारह, दो दो तीन दो पाँच दूनी दस, तो तीन से तीन ज़्यादा। अब इसको हटा रहे नहीं तो आप कंफ्यूज होगे। तो यहाँ पे हमने कहा चार से ये चार है ये सात है, दोनों के बीच का अंतर तीन निकल के आ रहा है, चार तीन सात, है ना। तो चार से तीन ज़्यादा यानी कि चार तीन सात चौक अट्ठाईस, तीन तीन छः, छः त्रिक अट्ठारह, तीन दो पाँच दूनी दस और तीन और एक चार, एक कम चार, तीन और एक कितना हो जाएगा चार, का गुणा किससे कर देंगे, चार से कर देंगे, ठीक। अब देखो इन सबको जोड़ो, आठ आठ सोलह चार बीस, दो दो चार एक पाँच और एक छः, यही काम यहाँ कर रहे थे। चार तीन दो एक, सात से एक कम छः से एक कम पाँच से एक कम चार, यही काम कर रहे थे। चार सत्ते अट्ठाईस, तीन छंग अट्ठारह, दो पंजे दस, चार एक कम चार। देखो अट्ठाईस अट्ठारह दस चार, अट्ठाईस अट्ठारह दस चार। यहाँ तक के लिए इतना ही। इसमें हम लोग आयत पे आएंगे। ये टाइप पहला अभी थोड़ा सा सीखा है, यही कॉन्सेप्ट मैक्सिमम क्वेश्चंस में लगेगा, 99% क्वेश्चन में लगेगा यही कॉन्सेप्ट, ठीक है। तो इतना अभी सीख लिया, कॉन्सेप्ट समझ में आ गया। अब लोग हम अब हम लोग इसके उस पर आ जाते हैं, आ, आयत पर आ जाते हैं कि अब यहीं पर आयत कैसे पूछेगा। अब इसी में आपसे आयत पूछ लेगा। चलो अब इसमें देखते हैं आयत कैसे पूछेगा। अब जैसे मान लो आप कहोगे कि मैम ये तो वर्ग है बेटा, तो एक चीज़ और नोट कर लो कि एक वर्ग आयत होता है, एक वर्ग आयत होता है, ऐसा नोट कर लीजिए कहीं पे भी। इसमें आप बोलोगे दो आयत हैं जो इस तरह से हैं, ठीक। अगर इसी में अगर इसी में हम इस तरीके से लाइन खींच दें तो आप बोलोगे तब कि ये भी दो आयत है, एक और एक दो आयत की, आयत को तो वर्ग नहीं कहेंगे लेकिन एक वर्ग आयत होगा, है ना। तो यहाँ पे तीन आयत है, दो नहीं, एक ये, दूसरा ये और तीसरा ये बड़ा वाला, एक ये, दूसरा ये, तीसरा ये बड़ा वाला, क्योंकि एक वर्ग आयत होता है, इसको कहीं पर भी आप लिख सकते हो, ठीक। अगर ये ऐसा बना होता तो ये सिंपली आयत है, ये एक ही आयत है, लेकिन इसके अंदर अगर हमने इस तरह से लाइन खींच दी तो एक दो और एक ये बड़ा वाला तीन, ये भी एक दो और एक बड़ा वाला तीन, तीन तीन आयत हो गए। अब होगा क्या, यहाँ से खेल स्टार्ट होता है। यहाँ पे अभी हमने क्या कहा था, वर्ग कितने थे, पांच। अभी आपको अगर याद हो तो हमने यहाँ पे बताया था कि यहाँ पे पांच वर्ग हैं, है ना, एक दो तीन चार और एक बड़ा वाला मिला के पांच, यही सीखा था। तो वर्ग तो पांच है, लेकिन आयत पूछेगा तो तो आप बोलोगे चार। लेकिन बेटा ये जो चार आयत हैं, ये चार आयत नहीं, ये चार आयत केवल आयत है, सिर्फ आयत हैं जो कि वर्ग नहीं है। प्रश्न में ऐसा भी पूछेगा कि ऐसे कितने आयत हैं जो सिर्फ आयत हैं, या ऐसे कितने आयत हैं जो केवल आयत हैं, ऐसा भी आपसे प्रश्न पूछेगा। और ऐसे प्रश्न में हम लोगों को जब दिया जाए तो वर्ग हटा देना है, ठीक। अगर हमसे आयत बोलता, वर्ग ये ना बोलता केवल आयत, सिर्फ आयत ये ना बोले, कहे कितने आयत हैं, कितने आयत हैं, तो बेटा पांच वर्ग प्लस पांच आय ओ ओ ओ, ओ ये चार केवल वाले आयत मिला करके नौ आयत हैं, ठीक है। तो फिर नौ हैं, ठीक। कौन कौन से, एक दो तीन चार पाँच, ये तो वर्ग हो गया, यही वर्ग आयत भी होगा। क्यों एक वर्ग आयत होगा, ये होता है वर्ग, है ना, और ये होता है आयत, और ये होता है आयत। ये आयत भी नहीं है, सॉरी, मान लीजिएगा, है ना। आयत का फॉर्मूला, आयत का परिभाषा क्या होती है, आम उसकी लंबाई बराबर हो और आमने सामने की चौड़ाई, आमने सामने की दोनों भुजा बराबर होनी चाहिए। तो ये आमने सामने की भुजा बराबर है और ये आमने सामने की भुजा बराबर है, तो ये क्या है, आयत। यहाँ पे भी आमने सामने की भुजा बराबर है, आमने सामने की भुजा बराबर है, इसलिए ये वर्ग क्या हो गया, आयत। लेकिन आयत वर्ग नहीं होगा, क्यों? वर्ग की परिभाषा है चारों भुजाएं बराबर होनी चाहिए, और आयत की चारों परिभाषाएं बराबर, चारों भुजाएं बराबर नहीं होती, इसलिए ये वर्ग नहीं होगा, लेकिन ये आयत जरूर है। ये वर्ग है लेकिन ये आयत भी है, ठीक, क्योंकि आयत की डेफिनेशन यहाँ फिट हो रही है। तो एक वर्ग आयत होता है, तो नौ आयत है। लेकिन कहे ऐसे आयत जो आयत हो वर्ग नहीं, जो केवल आयत हो, जो सिर्फ आयत हो, तो वो चार हैं। केवल, सिर्फ, वर्ग हो, अब आयत हो, वर्ग नहीं, ऐसे शब्दों का प्रयोग करेगा तो आंसर आ जाएगा नौ। ठीक, कैसे भाई, पांच तो मिल गया, पांच के बाद ये वाला छः, ये वाला सात, है ना, ये वाला जो इस तरह से था तो सात हो गया। सात के बाद बोलोगे साफ साफ ये वाला आठ और ये वाला नौ, बोलो, ये वाला बोलोगे ना, बोलोगे ही बोलोगे, क्लियर? ठीक। अब फिर आगे से क्वेश्चन बनेगा, इसमें कैसे बनेगा, परफेक्ट आयत मान लेना, ठीक है। इसमें भी ऐसे ही लाइंस खींच दिए जाएंगे कई सारे, कभी रो और कॉलम्स बराबर होंगे, कभी रो और कॉलम्स बराबर नहीं होंगे, तो क्या करेंगे, तो एक काम करना, समझना इस चीज को, है ना, दोनों में क्या अंतर है देखना। एक दो तीन, एक दो तीन, रो और कॉलम्स क्या है, बराबर है। जब रो और कॉलम्स बराबर हों या बराबर ना हो, स्क्वायर में केस बदला था, क्यूब आयत में केस नहीं बदलेगा। आयत में रो और कॉलम बराबर हो या ना हो, ना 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 ना, I am sorry, यहाँ पर जब इसको आयत और कॉलम्स के अलग अलग हों तो क्या रूल लगेगा, वहाँ पर पहले स्क्वायर करते थे बाद में जोड़ते थे, याद है। यहाँ पर हम पहले जोड़ेंगे, वहाँ जोड़ते बाद में थे, पहले एक का स्क्वायर, दो का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर और बाद में जोड़ते थे। यहाँ पहले जोड़ेंगे, तीन दो पाँच और एक छः, रो और कॉलम बराबर हो तो रो इक्वल टू कॉलम्स हो तब, देन वी क्या करेंगे, सब्सट्रैक्ट, एक मिनट, तीन दो पाँच और एक छः, स्क्वायर करेंगे, तब क्या करेंगे हम यहाँ पर स्क्वायर करेंगे, ठीक है। तो तीन दो पाँच और एक कितना हो गया, छः, और छः का स्क्वायर कर दो कितना हो गया, छत्तीस। ऐसा क्यों करेंगे, क्योंकि ऐसा कब करेंगे, क्यों नहीं, क्यों बाद में बताएंगे। ऐसा कब करेंगे, जब रो और कॉलम बराबर होंगे। जब रो और कॉलम बराबर होंगे तब वहाँ पर पहले स्क्वायर करते थे फिर जोड़ते थे, एक ही संख्या का। यहाँ भी पहले, अब यहाँ उल्टा कर देंगे, यहाँ पहले जोड़ देंगे फिर स्क्वायर कर देंगे। लेकिन अब रो और कॉलम तो बराबर नहीं है, एक दो तीन चार पाँच छः, एक दो तीन चार पाँच, तो रो बड़ी है कॉलम से। अब बड़े छोटे का कोई खेल है, कोई खेल नहीं है। यहाँ पे भी बस अलग अलग जोड़ लेंगे, कॉलम्स को अलग जोड़ लेंगे, रो को अलग जोड़ लेंगे। देखो एक दो तीन चार पाँच, इनको जोड़ोगे तो पाँच चार नौ, तीन नौ तीन कितना होता है, बारह, तेरह चौदह और एक पंद्रह, ठीक है, वैसे भी पाँच छक्का तीस का आधा पंद्रह हो जाएगा। एक दो तीन चार पाँच छः, तो छः सत्ते बयालीस का आधा कितना हो जाएगा, इक्कीस। इन सबको जोड़ोगे तो इक्कीस आएगा, छः पाँच ग्यारह, ग्यारह चार ग्यारह और चार पंद्रह, तीन अट्ठारह, दो बीस और एक इक्कीस। ठीक, अब ये जो जोड़ा है ये इक्कीस और ये पंद्रह, इनका गुणा कर दो तो पंद्रह एक कम कितना हो जाएगा, पंद्रह, पंद्रह दूना तीस और एक इकतीस, यानी तीन सौ पंद्रह। अब आप सोच रहे होंगे क्या वाकई यहाँ पर तीन सौ पंद्रह आयत हैं? जी हाँ, तीन सौ पंद्रह आयत में वर्ग भी इंक्लूड है। अब यहाँ पे प्रश्न बनता है, कभी-कभी अगर पेपर को थोड़ा सा मॉडरेट कर देगा तो आपसे कहेगा कितने वर्ग और कितने आयत हैं, तब वर्ग अलग कर दोगे, आयत अलग कर दोगे, और वर्ग का फॉर्मूला जो बताया है वो फॉर्मूला लगा के पहले वर्ग निकाल लोगे और फिर उसमें को टोटल आयत में से घटा दोगे तो केवल आयत और वर्ग निकल आ जाएगा। ये आगे सिखाएंगे, अभी थोड़ा समझा रहे हैं। ठीक, तो फिर से रिकॉल करना, स्क्वायर में इधर जब रो और कॉलम बराबर था तो इनको पहले स्क्वायर किया फिर जोड़ा, और रेक्टेंगल में रो और कॉलम बराबर है तो इनको जोड़ के एक ही तरफ जोड़ना है, जोड़ के स्क्वायर कर दिया। क्यों? क्योंकि तीन दो पाँच और एक छः उधर भी होगा। अब क्यों का जवाब दे रहे हैं कि ऐसा क्यों करेंगे, क्योंकि तीन दो पाँच और एक छः होगा, तीन दो पाँच और एक छः होगा, और सेम संख्या का सेम संख्या से गुणा स्क्वायर ही तो कहलाता है। दस का दस से गुणा दस का स्क्वायर, एक सौ पच्चीस का एक सौ पच्चीस से गुणा एक सौ पच्चीस का स्क्वायर, यही तो कहलाता है। पाँच का पाँच से गुणा पाँच का स्क्वायर ही तो कहलाता है। तो सेम एज यहाँ पर भी, अब यहाँ पर रो और कॉलम क्योंकि अलग अलग है तो आ, संख्याओं का सम सेम तो आएगा नहीं, अलग अलग आएगा, तो इनको अलग अलग जोड़ लिया गया और जोड़ के फिर जो सम निकल के आया उनका मल्टीप्लाई कर दिया गया। मल्टीप्लाई यहाँ भी करते लेकिन यहाँ सेम संख्या आती तो स्क्वायर कर दिया, यहाँ सेम संख्या नहीं आएगी, अलग अलग आएगा सम, तो इसलिए यहाँ पर मल्टीप्लाई कर दिया। वही चीज़ कर रहे हैं लेकिन यहाँ तुरंत हो गया। मान लो ये दस उसका देता तो इधर भी जोड़ते दस, इधर भी जोड़ते दस, दस गुणे दस सौ करते, समय बर्बाद होता। आपको पता है रो और कॉलम बराबर है, उधर भी दस इधर भी दस, यानी दस का स्क्वायर सौ, काम खत्म हो गया। क्लियर? चलो इतनी छोटी सी चीज़ हम सभी लोगों को अच्छे से समझ में आ गई। आगे बढ़ते हैं इसी में। अब कैसे निकालें आ, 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 और वर्ग कहाँ पूछता है। ये आपके परफेक्ट वर्ग हैं, बोल रहे हैं तो आपको मानना पड़ेगा, देखने में भले ना लग रहे हों पर मान लेना बच्चा, या चलो हम बना देते हैं, नहीं तो हल्ला मचाओगे, रोगे धोगे, फिर अच्छा नहीं लगेगा। अच्छे बच्चे रोते हैं तो अच्छे नहीं लगते हैं।
अब नहीं रोगे, अब कोई भी नन्ना मुन्ना नहीं रोएगा, अब सब कंफर्म है कि हाँ ये वर्ग है। हैप्पी, नहीं तो अभी रो देते, तो अब कोई नहीं रोएगा, नहीं तो हम चुप भी ना करा पाते आप लोगों को, बहुत हल्ला मचाते हैं, कमेंट पे कमेंट कर करके तांडव मचा देते हैं, कमेंट पे कमेंट कर करके। अब इन्हें आपको परफेक्ट स्क्वायर मानना है, कई स्टूडेंट्स को इसके बारे में पता भी होगा। यहाँ पे आपसे पूछ लेगा बताओ कितने वर्ग हैं, तो आपके सामने तीन वर्ग बना था, आप आंसर कर दोगे कि तीन, है ना। लेकिन एक काम करना, इसी में दो एक्स्ट्रा जोड़ देना। हाँ, जिनका आंसर पाँच आ रहा है सही है बेटा, क्योंकि हमें भी पता है कि आप सब लोगों को मेरे क्वेश्चन का देने से पहले ही आप सबका आंसर पाँच आ गया, क्योंकि हम पहले भी ये चीज़ बता चुके हैं। इसमें क्या कुछ और हम नया एक्स कर सकते हैं और कितने आसानी से कर सकते हैं, हम आपको वो सिखा रहे हैं। फिलहाल ये तो ढूंढना आना ही चाहिए, ये तो रहा बेसिक वाला चीज़ें। तो यहाँ पे वर्ग तीन आपके सामने बना था, है ना, एक एक बॉक्स लेकर के तीन, तीन के बाद बेटा ये भी एक वर्ग है, याद रखना। क्यों? क्योंकि ये भी क्या है, वर्ग है, क्योंकि लिख लो कहीं पर, वर्ग के विकर्ण की भुजा वर्ग के विकर्ण भी वर्ग की भुजा के बराबर होंगे, होते हैं। यानी कि आपको पता है कि अगर एक वर्ग 200 सेंटीमीटर का है, उसकी सारी भुजाएं 2-2 सेंटीमीटर की हैं, तो उसका विकर्ण भी 2 सेंटीमीटर का होगा, ठीक है। उसके अंदर जो विकर्ण डाला जाएगा, जो लेंथ डाली जाएगी, जो भी, वो भी 2-2 सेंटीमीटर की रेखा ही बनेगी। मान लो हमने ऐसे कोई लंब डाल दिया तो ये रेखा तो 2 ही सेंटीमीटर की होगी, इसी के बराबर, क्योंकि चारों भुजाएं 2-2 सेंटीमीटर की हैं, है ना। मान लो हमने ऐसे खींच दिया तो ये भी 2-2 सेंटीमीटर का होगा, है ना।
ई का कर दिया, अच्छा हाँ यहाँ से भी क्वेश्चन बनता है, ये तो हम बताना ही भूल गया हूँ, तो अभी वो भी बताएंगा, भूला नहीं हूँ, याद आ गया कि इस क्वेश्चन में एक ये भी एक क्वेश्चन है, तो ये बताएंगे, लेकिन पहले इसको करते हैं। तो जिनका आंसर पाँच है वेल डन, लेकिन अब इसका आंसर पाँच करने से क्या ही फ़ायदा, ये प्रश्न एग्जाम में नहीं देने वाला, ये तब देने वाला है जब जीडी वगैरह का क्वेश्चन हो, यानी आसान लेवल का क्वेश्चन हो, एमटीएस वगैरह का हो, तो ये मिल जाएगा। फिलहाल अब इसकी उम्मीद छोड़ दो, आ गया तो अच्छी बात है, तब तो हर बच्चा बच्चा कर ले जाएगा, तो हम और आप किस खेत की मूली हैं, है ना। ठीक, अब देखो तो क्योंकि तीन स्क्वायर आपको दिख गए, उसके बाद ये जो विकर्ण है विकर्ण बराबर होंगे, तो ये आधा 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 मिला के एक वर्ग बनाएगा, है ना, और ये भी एक वर्ग बनाएगा। Is it clear? तो टोटल कितने वर्ग हो गए बेटा? टोटल यहाँ पर पांच वर्ग हो गए। लेकिन अब आपको देते हैं एक बेहतरीन सा प्रश्न। प्रश्न क्या है, यहीं पर आपको देते हैं अब प्रश्न। क्यों? क्योंकि अब इसी पर हम कराएंगे आपको क्वेश्चंस, है ना। क्वेश्चंस अब आप लोगों को कराएंगे, लेकिन देखना है कितने बच्चे उस प्रश्न को कर पाते हैं। चलो ये हम ज़्यादा बड़ा नहीं देंगे, छोटा सा ही देंगे, है ना, पर हमें देखना है कि कितने बच्चे कमेंट सेक्शन में इसका आंसर बताते हैं, तब तो इसके क्वेश्चन कराएंगे, नहीं तो हम तीसरा और चौथा टाइप शुरू करा देंगे। अगर आपने होमवर्क में इसका आंसर नहीं दिया तो तीसरा और चौथा टाइप शुरू करा देंगे, समझे? हाँ, तो यहाँ पर आपको बताना है, शॉर्ट फॉर्म में लिख दिया है वर्ग, how many square, कितने वर्ग हैं। देखते हैं कितने आंसर कर पाते हो, ठीक है। ये चार ऑप्शन आपके सामने हैं, होमवर्क में ज़रूर बताना कि कितने वर्ग हैं। आशा करते हैं ज़रूर बता पाओगे। तो चलिए मुलाकात करेंगे फिर कल सुबह आपसे नौ बजे, हर रोज़ सुबह नौ बजे जो रीजनिंग में रीजनिंग का डबल डोज हम लोग कर रहे हैं, ठीक है। तो कमेंट में ज़रूर बताना। हाँ जी, तो आज क्योंकि आप सब लोगों का केवल क्वेश्चंस नहीं था, आज क्वेश्चंस नहीं था मतलब आज कॉन्सेप्ट बताना था, नहीं तो बताने लगते तो ये चीज़ें अप्लाई करना सिखाएंगे। एक कॉन्सेप्ट क्लास होगी, एक अप्लाई करने की सिखाएंगे। कॉन्सेप्ट क्लास को कैसे अप्लाई करना है ये भी तो आना चाहिए ना। तो हम लोग तो सिर्फ सीख चुके हैं, हमने कोशिश करी डबल डोज के थ्रू कि आपको समझा सके, तो मैंने वहाँ पे ये जाना कि नहीं आपको प्रॉब्लम हो रही है, आपको कॉन्सेप्ट पहले हम कराएं और उसके बाद अप्लाई करना सिखाएं तो आपकी स्पीड और तेज़ी से बूम करेगी। क्योंकि हम डायरेक्ट क्वेश्चन करा रहे हैं, कॉन्सेप्ट पढ़ा चुके हैं, भूल गए हो आप लोग, अब क्वेश्चन करा रहे हैं तो अप्लाई नहीं कर पा रहे हो क्योंकि काफ़ी टाइम हो गया है। तो अब एक दिन कॉन्सेप्ट क्लास, एक दिन आपका आ, ये, तो पहले इसको कर लो, फिर या तो मंडे से उसको चेंज करने की कोशिश करेंगे, पर कुछ ना कुछ ज़रूर करेंगे कि जो भी पढ़े, जैसे आज हमने कॉन्सेप्ट क्लास कर लिया तो कल इसी से रिलेटेड क्वेश्चन कर ले, फिर परसों कोई और कॉन्सेप्ट क्लास कर ले, फिर उससे रिलेटेड क्वेश्चन कर ले, जिससे हमें अप्लाई करना आ जाए। ठीक, तो फिलहाल आज के लिए इतना ही। याद रखना आज ट्वेंटी फर्स्ट, आज लास्ट डेट है, तो आप ये ऑफ़र अप्लाई करना बिल्कुल मत भूलना। ठीक है, ये आप ही के लिए है ये ऑफ़र, तो इसको आप फटाक से जाना, देख लेना, क्योंकि फिर ऑफ़र ख़त्म हो जाएगा तो फिर बच्चा कोई कुछ नहीं कर पाएगा। ठीक, और उत्कर्ष ऐप का प्राइम फीचर आ चुका है, तो ऐप को अपडेट कर लीजिए। ये प्राइम फीचर के साथ revision course, model test, unlimited ask doubt, जो आप लोगों के आस्क वगैरह होते हैं, डाउट्स वगैरह होते हैं, अनलिमिटेड पूछ सकते हैं आप लोग, है ना। प्रिंटेड जो नोट्स हैं उसकी होम डिलीवरी अवेलेबल है, दस टेस्ट हैं मेंस के एग्ज़ाम्स के लिए हैं, पंद्रह सौ प्लस घंटे आपको मिल रहे हैं, recorded classes free, three first तीन डेज़ आपकी क्लासेस फ्री रहेंगी, यानी कि पहले के तीन दिन आपकी आपकी क्लासेस फ्री होने वाली हैं। क्लास पीडीएफ रहेंगी, मंथली करंट अफेयर मैगजीन्स रहेंगी, बहुत सारी चीज़ें, फीचर्स और भी बहुत कुछ है जो आपको यहाँ पर मिल रहा है। प्रीलिम्स के टेस्ट मिल जाएंगे आपको, प्रीलिम्स के टेस्ट भी आप यहाँ पर आकर के दे सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें अवेलेबल हैं, अपडेट कर लीजिएगा ऐप को। मुलाकात करेंगे फिर कल, आज के लिए इतना ही। Thank you very much. Radhe Radhe, जय Shri Krishna, bye bye to all of you. जाते जाते सेशन को लाइक शेयर सब्सक्राइब बिल्कुल मत भूलना। बाय बाय टू ऑल, शब्बा खैर।